कि मेरे प्यारे देशवासियों नमस्कार करोना के खिलाब देश आज फिर एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहा है कुछ सब्ता पहले तक ठित्या समली हुई थी और फिर एक कोरोना की दूसरी बेव तुफान बनकर आ गई जो पीड़ा आपने सही हैं जो पीड़ा आप सह रहे हैं उसका मुझे पूरा एसास है जिन लोगों ने बीते दिनों में अपनों को खोया है मैं सभी देश वास्चों के तरफ से उनके प्रती सम्वेदनाई व्यक्त करता हूँ परिवार के एक सदस्य के रूप में मैं आपके दुख में शामिल हूँ चुनोती बड़ी है लेकिन हमें मिलकर अपने संकल्प, अपने होसले और तैयारी के साथ इसको पार करना है साथियों अपनी बात को विस्तार देने से पहले मैं देश के सभी डॉक्टरों, मेडिकल स्टाप, पैरा मेडिकल स्टाप, हमारे सभी सभाई कर्मचारी भाई भेहन, हमारे एंबूलेंस के ड्राइवर्स, हमारे सुरक्षाबल, पुलीस कर्मी, सभी की सराना करूंगा, आपने कोरोना की पहली वेव में भी अपना जीवन दाव पर लगाकर लोगों को बचाया था, आज आप फिर इस संकट में अपने परिवार, अपने सूख, अपनी चिंता छोड़कर दूसरों का जीवन बचाने में दिन रात जुटे हुए हैं, साथियों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, त्याज्यम न धैरियम, विदुरे अपिकाले, अर्थात, कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए, किसी भी परिस्तिती से निपटने के लिए हम सही निड़े लें, सही दिशा में प्रहास करें, तभी हम विजय हासिल कर सकते हैं, कि इसी मंत्र को सामने रख कर, आज देश दिन रात काम कर रहा है, बीते कुछ दिनों में जो फैसले लिए गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे, इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में, आक्सिजन की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं, इस विशे पर तेजी से और पूरी समवेदन सिल्टा के साथ काम किया जा रहा है, केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, प्राइवेट सेक्टर, सभी की पूरी कोशिश है कि हर जरूरत मन को आक्सिजन मिले, आक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं, राज्यों में नए ऑक्सिजन प्लांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुचाने हो, और द्योगी इकाईयों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो, ऑक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है, साथियों, इस बार जैसे ही कोरोना के केस बढ़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है, आज जन्वरी फर्वरी की तुलना में, देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है, इससे अभी और तेज किया जा रहा है, कल भी मेरी देश की फार्मा इंडिस्ट्री के बड़े जो प्रमुख लोग हैं, उसके जो एक्षपर्ट लोग हैं, उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है, प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कमपनियां की मदद ली जा रही है, हम सौगभाग्य साली हैं, कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है, जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है, इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है, कुछ शहरों में ज़्यादा डिमांड को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं, साथियों पिछले वर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे, उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन के लिए काम शुरू कर दिया था, हमारे वैज्यानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाच्चों के लिए वैक्सिन्स विख्षित किये हैं, आज दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सिन भारत में हैं, भारत की कोल्ड चेन व्यवस्ता के अनुकुल वैक्सिन हमारे पास हैं, इस प्रयास में हमारे प्रावेट सेक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहत्रीन प्रदर्शन किया है, वैक्सिन की एप्रूबल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रेक पर रखने के साथ ही सभी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है, यह एक टीम एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वैक्सिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभियान शुरू कर पाया, टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि जादा से जादा छेत्रों तक जरुरत मन लोगों तक वैक्सिन पहुँचे, दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले दस करोड, फिर ग्यारा करोड और बारा करोड वैक्सिन डोस दिये गए हैं। आज कोरोणा से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वरकर्स, फ्रंट लाइन कोरोणा वारियर्स और सीनियर स्टिजन्स के एक बड़े हिस्से को वैक्सिन का लाब मिल चुका है। साथियों, कल ही वैक्सिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है। एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्सिनेट किया जा सकेगा। अब भारत में जो वैक्सिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीधे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा। इस बीच गरीबों, बुजर्गों, नीबने मद्यमवर के लोग, मद्यमवर के लोग, 45 वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वैक्सिन कारकम चल रहा है, वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा। पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुप्त वैक्सिन मिलती रहेगी, जिसका फाइदा, जैसा मैंने कहा, हमारे गरीब परिवार हो, हमारे मद्यमवर, निम्मद्यमवर के परिवार हो, वो उनका लाब उठा सकेंगे। साथियों, हम सभी का प्रयास, जीवन बचाने के लिए हैं, और जीवन बचाने के लिए तो है ही, प्रयासे भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिवी का कम से कम प्रभावितों, प्रयास का तरीका यही रखा जाए है। वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्क फोर्स है, उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी। राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी। मेरा राज्य प्रशासन से आग्र है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाए रखे। उनसे आग्र करे कि वो जहां है वही रहे, राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा, उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जिस शहर में है वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा। साथियों, पिछली बार जो परिस्थित्यां थी, वो अभी से काफी बिन्न थी, तब हमारे पास इस वैस्विक महामारी से लड़ने के लिए, कोरोना स्पेसिफिक मेडिकल इन्फा सक्टर नहीं था। आप याद करिए, देश की क्या स्थिती थी, कोरोना टेस्टिंग के लिए परियाप्त लैब नहीं, पी-पी-ई का कोई प्रोड़क्शन नहीं, हमारे पास इस बिमारी के ट्रीट्मेंट के लिए कोई खास जानकारी भी नहीं, लेकिन बहुती कम समय में, हमने इन चीजों में सुधार किया, आज हमारे डॉक्टरों ने कोरोना के इलाज की बहुती अच्छी एक्सपर्टीज हासिल कर ली हैं, वो ज्यादा से ज्यादा जीवन बचा रहे हैं, आज हमारे पास बड़ी मात्रा में PPE कीट्स हैं, लैप्स का बड़ा नेटवर्ग हैं, और हम लोग टेस्टिंग की सुविदा को निरंतर बढ़ा रहे हैं, साथियों, देश ने करोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैरिय से लड़ाई लड़ी हैं, इसका स्रे आप सभी को, सभी देशवास्यों को ही जाता है, अनुशाचन और धैरिय के साथ कोरोना से लड़ते विए आप देश को यहां तक लाए हैं, मुझे विश्वास हैं, जन भागिदारी की ताकत से हम कोरोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे, आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग, कई सामाजिक संस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाने में दिन राद जुटे हैं, दवाई पहुँचाना हो, खाने या रहने की व्यवस्ता करनी हो, लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं, मैं इन सभी के सेवाभाव को आदर पुर्वक नमन करता हूँ और देश्वाश्यों से अपील करता हूँ कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देश्वाशी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाएं, समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे। मेरा युवा साथ्यों से अनुरोध है कि वो अपनी सोसाइटी में, महले में, एपार्टमेंट्स में छोटी-छोटी कमीटियां बनाकर कोवीड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें। हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेन्मेंट जोन लगाने की जरूर पड़ेगी न करव्यू लगाने की जरूर पड़ेगी और लोगडाउन का तो सवाल ही नहीं उड़ता है। आवस्क्ता ही नहीं पड़ेगी। स्वाच्छता अभियान के समय देश में जागरुकता फैलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की दी। चोटे-चोटे बालक पाच्वी, साथ्वी, आच्वी, दस्वी पर पड़ने वाले उन्होंने घर के लोगों को समझाया था, मनाया था, उन्होंने बड़ों को भी स्वच्छता का संदेश दिया था। आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तोर पर कहना चाहता हूँ। मेरे बाल मित्र, गर में ऐसा माहुल बनाईए कि बीना काम, बीना कारण घर के लोग गर से बाहर न निकले। आपकी जीत बहुत बड़ा प्रणा मिला सकती है। प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है कि ऐसे संकट की घड़ी में वो लोगों को सतर्क और जागरुक करने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं उसे और बढ़ाएं। इसके साथ ही इसके लिए भी काम करें कि डर का माहोर कम हो सके। लोग अफ़ा और ब्रह्म में न आएं। साथियों आज की स्थिती में हमें देश को लोग डाउन से बचाना है। मैं राज्यों से भी अनुरोत करूंगा कि वो लोग डाउन को अंतिम विकल्प के रूप में ही इस्तेमाल करें। में लोग डाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी है। और माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर ही ध्यान के इंद्रित करना है। हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे और देश वास्यों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे। साथियों, आज नवरात्री का आखरी दीन है। कल रामनोमी हैं और मर्यादा पुरसोतम स्री राम का हम सभी को यही संदेश है कि हम मर्यादाओं का पालन करें। कोरोना के इस संकटकाल में, कोरोना के बचने के जो भी उपाय है कुरुपिया करके उनका पालन शत प्रतिशत करिए। दवाई भी, कड़ाई भी इस मंत्र को कभी भी भूलना नहीं है। यह मंत्र जरूरी है, वैक्षिन के बाद भी जरूरी है। रमजान के पवित्र महने का भी आज सात्मा दीन है। रमजान हमें धैरिय, आत्मसयम और अनुशाचन की सीख देता है। कोरोना के खिलाब जंग जीतने के लिए अनुशाचन भी उसकी भी उतनी ही जरूरत है। जब जरूरी हो, तभी बाहर निकले। कोविड अनुशाचन का पूरा पालन करे। मेरा आप सभी से यही आगर हैं। मैं आपको फिर यह भरोसा देता हूँ। आपके इस साहस, धैरिय और अनुशाचन के साथ जुड़कर आज जो परिस्तित्या हैं, उन्हें बदलने में देश कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा। आप सभी स्वस्त रहें, आपका परिवार स्वस्त रहें, इसी कामना के साथ।